नमस्कार साथियो नियूस क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं एक तरफ महंगाई का दोहर चल रहा है महंगाई इतनी खतरनाक है कि वह भारती अर्थरवस्था का साथ नहीं छोड़ रही है और दूसरी तरफ बड़ी-बड़ी कमपनियां भयंकर मुनाफ़ा कमा रही है या पूरा परिदिर्श अर्थरवस्था के बारे में क्या बताता है इस पर बाचीत करने के लिए आज हमारे साथ हैं हमारे सहयोगी और वरिष्ठार्टिक पत्रकार औनिंदो चक्रवर्ति तो सर आपसे पहला सवाल यह होगा कि जब महनाई बढ़ती है तो ये भी कहा जाता है कि कच्चे माल की लागत बढ़ेगी सेवाओं की लागत बढ़ेगी और कच्चा माल सेवा ये कंपनी के लिए भी जरूत होती है यानि कि उनकी भी लागत बढ़ेगी लेकिन ये बताया जा रहा है ये दिखने में आ रहा है कि कंपनियां भयंकर मुनाफ़ा कमा रहा है इसक बहुत सारे इंपूट्स जो भी होते हैं वह चीन से आते हैं आप कोई भी मेड इन यूके मेड इन यूएस से खोल के देखेंगे तो अंदर पार्ट जो है वह चीन के हैं चीन में जब लॉगडाउन शुरू हो और बहुत शुरू हो तो बहुत चीजों का सप्लाइग कम हो ग खैला तो बहुत सारे आफिसे बंद हो गई कार दो खाने वह भी तरसे उसको उसको यह कम होगा अब सप्लाइग कम होगा तो सप्लाइग जब भी कम कि चीज की आगर सौ लोग चीज़ें चाहते हैं सिरफ पचास लोगों के लिए तो यह वाजिब है कि क्या होगा जो बेच जादा दाम पर खरी देंगे लेकिन जब सप्लाई कम होता है तो फैक्ट्रियों को भी जो उनका जो कच्चे माल का खर्च होता है वह भी बढ़ जाता है जैसे अगर कोविड में लॉकडाउन हो गया तो लेबरर जो मजदूर है काम करने के लिए जो आ रहा है उसका वरकर जो चाहेगी जिसको रिसेशन का जाता है अगर डिपी आज सौ है दस परसेंट बढ़ेगा तो एक सो दस होना चाहिए जब होता है तब यह बहुत कम होता है सद्धारन सब्दों में कहा जाए तो वह समय जब माल और सेवाएं बिकनी बंद हो जाते हैं उसका उत्पादन कम हो जाते सिर्फ बिकनी नहीं पूरे दुनिया में मंदी चाहिए पूरे दुनिया में रिसेशन आया और उसके बाद जब रिकावरी आई सब लोग चीज़े खरीदने लगे फैक्टरियां खुली तो कुछ लोग जब काम पे वापस आये तो उसमें भी थोड़ा बहुत एक चीज़ होा कि वेज़े जरूर बढ़े थोड़ा बहुत लेकिन इसके चलते पूरे दुनिया में जित इसका दाम बढ़ गया है मैं कोई शर्ट बनाता हμको टेकSTIL का दामबढ़ गया तो उन्होंने कहाकि हम मैं लाओ से हो सके कषुक्षों करने के लिए हमें दाम बढ़ाने पड़ेंगे क्योंकि bothन जाना धा तो इसके चलते सारे कॉर्परेट ने दाम बढ़ा और इसके उपर एक आप देखे एक स्क्यूज रहा कि डिस्रप्शन होगा सप्लाई कम इसलिए दाम बढ़ा रहे हैं दूसरी बात एक और कही गई कि देखें पूरे दुनिया में सरकारों ने क्या किया कि लोगों के हाथ मे पैसे दे दिये कोविट के टाइम में क्योंगी नौकरिया नहीं थी बहुत सारे सरकारों ने खर्चा किया हमारे देश में भी हुआ और उसके चलते लोगों के आप में पैसे आ गया तो खर्च करने लगे डिमांड बढ़ गई मांग बढ़ गई और मांग जितना होना चाह लोग आजमी कर सकते लेकिन शरकार नोट चाप के लोगों के आत्में पैसे दे तो आटीफिसली मांग बढ़ गई और मांग बढ़ गई तो दामें बढ़ गए ठीक है यह काजार है कोई नहीं कहता है कोई भी अर्तशास्त्रिया आपको यह नहीं बताहेगा कि अमेरिका मे स्टडी करके देखा गया है कि साथ प्रतिशत जो महेंगाई दर बढ़ी है साथ प्रतिशत वह प्रॉफिट बढ़ने से बढ़ी है जैसे सिंपल सवाल सिंपल भाशा में मैं एक चीज कहता हूं आपको जैसे अगर आप सोच लीजे कि कोई कार खाने में शर्ट बनते है और और वो और मेटीरियल का पचास लेवर का पचास जो बेच रहा है वह 120 देशता है इसका प्रॉफिट ठीक है अब वह कहता कि देखें रौव मेटीरियल का दाम 100 हो गया लेवर का दाम सत्तर हो गया अब तो मेरा खर्चा है 130 में 120 में कैसे बेचूंगा अगर मुझे 20 20 रखना तो मुझे 150 में पड़े लेकिन असल में क्या हो रहा है वह 150 में नहीं बेच रहा है वह 170 में उसने भी इस इस आड में अपना प्रॉफिट दुगना कर लिया है तो हम सिर्द दुनिया भर में देख रहे हैं कि कॉर्प्रेट प्रॉफिट रेकॉर्ड लेवल पर है इस वक्रॉपरेट प्रॉफिट हमारे देश में पिछले साल कोविट के साल में जब पूरी देश की एकॉनमी ठप हो गए थी रेकॉड प्रॉफिट हुए हमारे देश के हजार मुझे इतना ही यादे दोहजार आठ नौ के बाद सबसे जादा प्रॉफिट का तो जब कहा जाता है कि देखिए महंगाई बढ़ रहे हैं क्योंकि मजदूर बहुत जादा मांग रहे हैं या मांग बहुत बढ़ गए या चीजों के दाम बढ़ इन्पुट कॉस यानि कि वह जो भी कहा जाता है जो भी बताया जाता है कि बाहिकारणों की वजह से सप्लाइग की कमी की वजह से इंफलेशन बढ़ रहा है लेकिन असल जो कारण है जो सबसे बड़ा कारण है वह मुनाफ़ा बढ़ने के अब बात यह आती है कि वह जो मुनाफ़ा बढ़त है तो वह मुनाफ़ा चंद लोगों के पास रह जाता है या मुनाफ़ा लोगों में बठता भी है देखिए बात यह है कि जब हम अगर देखे तो हमारे देश में 30,000 कंपणियां है कुल तीस हजार जो कुल जो प्रॉफिट होता है कुल प्रॉफिट का आधा उसी 30,000 कंपणियों में होता है अगर हम देखे शायद लाखों में लाख बहुत सारे लाखों में कंपणियां एंट्रेप्रेणियों बिजनेस के लोग हमारे देश में होंगे लेकिन 30,000 टॉप कंपणियां आधा से ज्यादा प्रॉफिट करती है और उनमें से जो जो पांच हजार के आसपास कंपणियां स्टॉप मार्केट में वह उस आधे का 75 प्रतिशत ले जाते हैं ठीक है तो सिर्फ पांच हजार टॉप कंपणियों का देश में खुल मुनाफ़े का आप कह सकते एक तेहाई उनी के हाथ तो जब देश में मुनाफ़ा का मुनाफ़ा बढ़ता है उपर सबसे जादा मुनाफ़ा बढ़ता है नीचे नहीं बढ़ता है और मुनाफ़ा कैसे बढ़ता है जैसे मैंने का हां कुछ पैसा उनके हाथ में जा रहा है कि मजदूरी बढ़ गई ले तो आपका कोई फाइदा नहीं आपका 2% लॉस है कि कल जो आप 100 रुपे में खरीबते थे आज उसको आपको 112 रुपे देना पड़ा है तो आपकी आमदनी असल आमदनी घट गई है जब इंफलेशन होता है तब मजदूरों की असल आमदनी घट जाती है और इसके लिए कहा जाता है कि देखिये मजदूरी चाहते कि इंफलेशन पर रोक लगाए जाए लेकिन जो इंफलेशन प्रॉफिट से बढ़डा है उस पर कोई रोक नहीं लगता यहीं बात है कि बाद जो प्रॉफिट होता है वह पूंजी पती हमारे दुनिया में बहुत कम है एक परसेंट होंगे दो परसेंट होंगे जो पैसा बनाते यानि 99-98 परसेंट लोगों को नुकसान होता है जब प्रॉफिट बढ़ता है तो वह भी किताबों में पढ़ते हैं सुरुवात 8-10 क्लास किताबों में कि जब पैसे का प्रवाह बहुत ज्यादा हो जाता है और उत्पादन कम ह होता है तब महनाई बढ़ जाती है यानि कि यहां पर जो पैसे का प्रवाह है केवल चंद हाथों में है बाकी हर जगा पैसा है नहीं यह जो बाते हैं यह सारी बाते अब कहनी चाहिए बसरते की वह जो किताबों में लिखी होती है कि पैसे का प्रवाह बहुत ज्यादा हो ऐसे का प्रभाव बहुत जादा हो गया ये कहा जाता है किताबों में और ये चीज़े money का flow हो गया लेकिन उतनी चीज़ेश बन रही है इसलिए दाम बढ़ना यह लोगों के आप मतलब नहीं कि पैसे के प्रभाव पैसा किसके हाथ में जा रहा है हुससे बढ़न यह नहीं तो कि अचियों कि आ एक सिंपल रहा में आप तो वह सौके जगे सत्तर बना रहें लेकिन घटा तो दस मशीनों का है मशीन जब खरीदा तब तो दस खरीदा था तो जो उनका fixed cost है जो लैंड का cost है जो rent का cost है वो तो वही का वही है उसमें तो कोई फर्क नहीं पड़ा है जो manager है बड़ा बाबू है उसका salary तो अगर हम पर unit यानि कि पर item का यह जो fixed cost है वो देखे तो जितना लोग खरीद नहीं पाएंगे उतना वो खर्चा बढ़ जाएगा दाम बढ़ जाएगा कम नहीं होगा तो अगर लोगों के हाथ में पैसा दिया जाए ठीक है अब डिमांड बढ़ जाए और दसों के से दाम घट जाए ना बढ़े ठीक है दिमांड बढ़ने से दाम बढ़ने का इकनॉमिक टेक्स बुक में इसलिए बार-बार बताया जाता है कि इसका कारण बड़ा कारण यह है कि ताकि कॉर्परेट जो प्रॉफिट है उस पे कोई भी आच न लगे कोई सवाल न उठाए कि अगर आप कहरें कि वेज कम कर दिया जाए मजदूरी कम हो या इंट्रेस ट्रेट बढ़ा दे ताकि आसानी से लोग लोन न ले सके तो फिर आप प्राइस कंट्रोल क्यों नहीं करते हैं आप क्यों ने कहते कि इस चीज का दाम इस से जाधा नहीं हो सकता हम दस परसें से लाना चाहती क्योंकि मैंने बहुत जगा देखा बिरुजगारी की जो बहस चल रही है इस पर हर बार यह कहीं पर रिपोर्टिंग करने जहां भी गया तो उनका यह कहना है कि दरसल सरकार नौकरी नहीं देती है नौकरी देंगे प्राइवेट छेतर के लोग तो प्राइव से बड़े लोग हैं आज अगर आप अस्ती के दशक में अगर आपको का जाता कि देखिए मात्मा गांधी बहुत वह हैं अलबर्ट आइंस्टाइन बहुत बड़े आदमी थे और शेक्स्पेर बहुत नाइंटीज में आते आते हर्शद महता ने शेक्स्पेर का जगे ले मैं जो आपको यह नहीं कर रहा हूं इंडिया टुडे के नाइंटीन नाइटीटू के सर्वे में एंबी ए स्टूडेंस का जो सर्वे हुआ था उनमें उन्होंने जो अपना बिगेस्ट रोल मॉडू का था उसमें नंबर टू रहश्रद महता थे जबकि वह जेल जा चुक लालच बहुत अच्छा है लालच करने से आप जादा प्रॉफिट करेंगे तो देश की तरक्ती होगी तो मारे देश में ग्रीड इस गुड ठेला दिया गया है तो अगर कोई भी कहें कि हम कॉर्परेट का जो प्रॉफिट है उस पे अंकुष लगाएंगे तो सब कहेंगे यह तो ठीक बाद नहीं कि कॉर्परेटर देश चलाते हैं अंबानी अदानी यही तो लोगों को नौकरी देते हैं आप उनके प्रॉफिट पे लगांगे तो क्या होगा तो यह जब दिमाग में आपका बैठ जाता है और आप देखेगी नैंटी नैंटी में जो पैदा हु में तो आदमी अपना करियर के थोड़ा आगए नैंटी नैंटी वन के बाद ऐसी बाते बिल्कुल बैन हो गई है कॉर्परेट पर कोई टैक्स लगना चाहिए कॉर्पर पर अंकुष लगना चाहिए जो 31 साल का उसने कभी सुना ही नहीं है कॉर्पर पर अंकुष लगनी च और इस वज़े से हम अगनीपत योजना ला रहे हैं कि पैंसन आपको ना देने पर तो यह सारी तर्कों का मुझे रखता है सरकार यह नहीं कहेगी कि अगनीपत हम इसलिए ला रहे हैं ताकि आपको चांस मिले देश की सेवा करने कि लो और आप भी कुछ चार साल तक काम की यह चलिए हाँ वह आर्मी में तो होता रहे है रिक्रूट वह तो पीछे से खबर आ रही है कि यह पैसा बचाने का चक्कर आम लोग आम लोगों तक भी नहीं पहुंसती है कि दरसल सरकार चाहें तो बहुत सारे माद्यमों से सरकारी खजाने में पैसा ला सकती है जैसे कि आ इससे कोई फाइदा हुआ है क्या हमारा मैनुफैक्ट्रिंग ग्रोथ हो गया और फेट टैक्स जो काटा गया था दोवहजार चाहएद अठारा उनीस में उनीस में उससे क्या बहुत जादा ग्रोथ हो गया हमां आज देश में किसको फाइदा हुए सिर्फ एक चीज प्रॉफिट प्रॉफिट ना इंप्लॉइमेंट बढ़ा है ना वेजेज बढ़े हैं सिर्फ एक चीज पॉपरेट प्रॉफिट बढ़ा तो सीधी बात है कि अगर आप चाहते तो प्रॉफिट पर जादा टैक्स लगा सकते थे मार्जिनल टैक्स मतलब जो बहुत जादा करते हैं उन पर आप एक फ्रेशोड लगा दिए इतने कडोर के ऊपर जो है उनको इतना देना पड़ेगा सर्चार जो आज के डेट पे अगर कोई पच्छेस हजार रुपे उसका अनिंग हो तो वो टॉप 10% में है यह सरकारी और उसी जगह पे ऐसे लोग हैं जिनको साल मे 6 करोड तो आम है कॉर्परेट सेक्टर में सेल्डी अब उन पर टैक्स लगा रहें सही बात मुझे मैं यह कहूंगा कि मोदी सरकार यूपीय सरकार के तुलना में ज्यादा टैक्स लगाती है अमीरों पर कुछ भी टैक्स नहीं लगाती है देश से बागे नाम पर 20,000 चीज़ खाता हूं हमारे देश में बड़े शहरों में बहुत सारे ऐसे दुपाने हैं जहां पर सिर्फ ऐसी चीज़ें वीखती है बाहर विदेशी जो क्रीम लगाते हैं वहीया कौन देशी क्रीम लगाते हो ना तो सिर्फ कोई 5,000 रुपे का क्रीम लगाते हैं आपकी आम है यह कोई नहीं बात नहीं यह बहुत ही आम है ऐसे बिल होना और आप अगर आपका इसमें आदत हो गया है तो आप सोची कि जब भी और टैक्स आपका टैक्स बढ़ेगा तब आप कहेंगे बहुत बिलाओ अब हम कैसे चलाएं आप यह नहीं सोचते कि आपके लिए घ आपके फिर फाइदा ही क्या है यह एक बार जब आदत हो जाती है और यही लोग हमारे देश की न्यूज मेंकर यही जिसको कहते हैं पब्लिक डिस्कोर्स को तयार करते हैं मुझे हिंदी शब्द इसका पता नहीं है आप बता पाई है कि यही उतर कर आता है अगर पोलिटिकल एजिटेशन साथ में ना हो अगर और और मास और्गनाइजेशन में सवाल ना उठाए जाए और इस तरह के सवाल ठीक है यहीं तो हम खत्म करते हैं जैसे कि आपने कहा क अगर इस तरह के सवाल ना उठाए जाएं कि दरसल महंगाई का बड़ा कारण कॉर्परेट मुनाफ़ा है जो कॉर्परेट लागत बढ़ा रही है वो है अगर ये बात लोगों तक ना पहुँचेगी तो जो भी हम चाहते हैं कि एक लोग कल्यानकारी राज्य बने वो संभ सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे टुटर पेज हमारे फेस्बुक पेज को लाइक कर सकते हैं और हमारे वेब साइट पर जाकर हमारी खबरों को पर सकते हैं सुक्रिया आप देखते रहें न्यूस्क्री